जे श्री कृष्णा आज हम भगवान विश्णू का मद्धू देत्या से युद्ध एवं उसका वद्ध के बारे में विश्दिवर्णन करेंगे वेश्ण पायन जी ने कहा जनमेजे भेंकर प्राकरम वाले बलवान मधू देत्या ने परहलाद के कहने से देवराज इंद्र को परवत के भीतर तिक्षन लोह पाशों में बंद कर लिया है उसने ऐसा इंद्र के राजय पद को प्रापत करने के अभिलाशा से किया इंद्र को बंधी बना लेने के पहच्चात उसने भगवान विश्णु को ललकारा कश्या प्रिशी के पुत्र दोनों और बंड गए थे एक दल देत्यों के पक्ष में तो दूसरा दल देवताओं के पक्ष में संग्राम करने स्थेतु सम्मिलित हो गया देत्या पक्ष की सेना अस्त्रों शस्त्रों से सुसजित होकर रणक शेत्र में आजुडी उन्होंने देवताओं को युद्ध के लिए ललकारा तो दूसरी ओर से देवपक्ष से गंधर्व किन्नर प्रसनता पूर्वक गायन वादन कर नाचने लगे वीना की मधुल जंकार पर दैत्य राज वे भहुत से दैत्य सैनिक मदमस्त हुए मोहित हो गए उधर से भगवान विष्णु ने मंदार प्रवत पर प्रवेश किया भ्रम्मा जी आदी सभी रिशिगन अद्रिश्य हो गए मधु दैत्य ने कूपित क्रोधित होकर अचानक भवान विष्णु की कनपट्टी पर एक जोदार घोंसा दे मारा भगवान विष्णु जी ने इसे सहच सरल भाव से सहन कर लिया परंतु ततकाल ही विष्णु जी ने दैते की चाती पर मुठ्थी का जोड़दार प्रढ़ार किया तो राक्षस लड़ खड़ा गया सहन ना कर पाया मुक से रख्त का वमन करता हुआ धराशाई हो गया होश में आने पर प्रित्वी से उठा और भगवान विष्णु से गाले गलोज करने लगा विष्णु जी ने कटू वचन बोले कठोर बाते कहते कहते परस पर गरजने लगे दोनों एक दूसरे कवद कर देने की इच्छा से परस पर गुंत गए दोनों ही महाबाहू यौधा कोशल में परवीन थे धरता पूरवक परहार करते वे दोनों वीर इस परकार जबटते मानो पंकों वाले दो परवत आपस में उरज रहे हो दोनों में हो रहा मल युध मानो दो विशाल हाथियों की लड़ाई हो दोनों एक दूसरे पर बराबरी भारी पड़ने लगे दोनों ही एक दूसरे को घायल करके रक्त से लथपत होगे महा भयंकर युद्ध भी तभी आकाश्य से रिशिवय सिद्धगन भुखान विशनु का स्तुति गायन करने लगे हे प्रभु इस पंच भोतिक शिरीर में आतम रूप से जो विद्यमान है वही आप चिनन में भ्रह्मा और देह तथा इंद्रियों वाले प्राणी के रूप में स्थित हैं यही पंच भोतिक उपादान प्रले के उपस्तित होने पर सुक्ष रूप ग्रहन कर आभगवान में ही विलील हो जाते हैं तथा वह सुक्ष्म उपादान विभिन जीवों को उत्पन करके स्वयम निरलिप्त भाव से सरवत्र रमन करते हैं वही आप योगास्ता दुष्टों के दुष्मन अर्थार्थ दुष्टों के विनाश के लिए और सज्जन पुरुशों के पालन हेतू प्रित्वी पर अवतरित होने होते हैं भूतों को धारन करने वाले प्रित्वी शेश संग्यक अनंत स्वर्ग के पालक इंद्र तथा महा पंच भूत सब आप पर ही हैं इस प्रकार सिद्ध गणों दुवारा की गई स्तुति के पश्चात भगवान विश्णु जी ने हैगरिव के रूप का सुमरन किया फिर देवताओं के कल्यानाथ भगवान विश्णु ने भ्यंकर एवं विशाल रूप धारन कर देत्यराज मधू दानव को सदा सदा की नीन सुला कर समापत कर दिया नश्रेश्ट उस समय मधू के मेद रूपी जल से अचादित हुई यह सारी प्रिथ्वी देखने ही बनती थी इस मेद के विशाल फिलाव से ही प्रिथ्वी को मोदिनी नाम प्रापत हुआ है फिर हजारों असुरों द्वारा यही नाम भूतल पर परचारित हो गया आईए अब हम समुंदर कमंथन अम्रित वेरतन प्रापती के बारे में विश्दिवर्ण करते हैं वैशिम पायेंजी ने कहा हे राजन तेता यूग के अर्रंभ में प्रजापती ने रिष्यों को साथ लेकर वेन कबमो कुमार प्रिथु का राजय भिशेक कर दिया उनको सब कारियों से प्रजाजन प्रसंद थे सुखी वैसंतुष्ट थे सभी ने राजा को धन्य धन्य कहकर सम्मान दिया बसंत्रितु का मास होने की कारण तपस्य में लीन सभी देवतागन वरत उपवास करते हुए क्षीन हो गए जो गंध मारदन परवत पर निवास करते थे म मंद मंद शीतल पवन चलने से पुष्प सुखंदित फैल रही थी इस मदमस्त गंध से सब देवतावैदानव गण उनमत होने लगे पुष्प भी वायू के जोंकों के साथ साथ सर्वादिशाओं में पती-पती होकर उडने विखरने लगे इस पुष्प सुखंदित से म मदर सुखंदित वे प्रभावशाली होगा कर्म विश्यक बुद्धियां नाना परकार की होती हैं देहधारियों को उनकी बुद्धी के बल से समझाद परका जाता है अता है हम लोग समुद्र जल के भीतर कुछ औशदियां डाल कर मंदरा चल को मंथनी रूप में लेकर सम अमरित प्रापत होगा हम लोग उसका पान करके इच्छा उनसार रूपधारन कर सकेंगे और अमर हो जाएंगे इस कारिया के समपादन में भगवान विश्नु हमारी सहायता करेंगे हम लोग शत्रों को प्रास्त करके प्रत्वी पर वे स्वरग का सुख भोगेंगे फिर ग अंदराचल प्रवत को उखाडाना अरंब किया प्रवत था कैसे उखडता फिर सभी दैते घुट्रों के बल बैठकर भ्रम्मा जी से इसको उखाडने की विधी जानने लगी भ्रम्मा जी ने दैतों का मनुरत जानकर लोक हित की कामना से नाना परकार के वाक्यों द्वारा अश्रीरिवानी का प्रयोग करते हुए कहा अधित्या, वसू, रुद्र, मरू, दगन, देवता, यक्ष, गंधर्व और किन्नर आदी सभी एक साथ मिलकर प्रयातन करें तो यह महातेजस्वी परवत उखड जाएगा देवता सभी मिलकर प्रयास करने लगे, फिर उन्होंने परवत को मंधनी बनाकर ओशद डालकर एक हजार वर्षों तक समुंद्र का मंधन किया तब समुंद्र से धर्वंत्री, लक्षमी, वारूनी, कोस्तु भमनी, चंद्रमा, उचे, ख्षरवा, घोडा निकला तब स्चात, अम्रित का प्रादूर भाव हुआ, अम्रित घट पर देत्यों ने तुरंत अधिकार कर लिया अम्रित को देवताओं ने भी पीना चाहा, तब ही राहू ने इसे पीना अरंब कर दिया चंद्रमा ने राहू की ओर संकेत करते हुए पूछा, कि अपनी पंकती में कोई देत्यतों नहीं बैठा है भवान विश्णु ने भी देखा, कि राहू अकीला ही अम्रित का पान कर रहा है तो उन्होंने अपना चक्र उठाया और राहू को दो भागों में कांट दिया फिर इंद्र वे पृत्वी से मिलकर अम्रित के महा कुम्ब का हरन भुलिया फिर भ्रम्मा जी के हस्तक्षेप से प्रित्वी ने इंद्र से भी अम्रित को हथिया लिया और वापिस लोट गई राजा बली और वामन वैशिम पायन जी ने कहा राजा जिनमेजे महा बली दानव भोग प्राकरम करके तीन लोकों का राजय प्रापत करना चाहते हैं देवतागन युद्ध में परास्त होकर तपस्या में रत हो गए हैं उधर राजा बली दानव श्रेष्ट प्रित्वी पर राजसुई यग्ये का नुश्ठान करने लगे जब यग्या रंभ होने लगा तो वहाँ पर वेद वेता भ्रामन यती योगी और सिद महात्मा आपद यग्या का श्री गनेश महारिषी शुक्राचारे ने अपने पुत्र के सहयोग से किया तब ही भगवान विश्णू वामन रूप धरकर राजा बली के यहां आए और भिक्षा मांगी बली तो प्राई हिदान दक्षिना देने में प्रसिद थे किसी भी भिक्ष्यू को निर इस प्रकार तीनों लोकों में दैत्यों का राजय समापत हो गया देवताओं का राजय स्थापित हो गया तब विश्णू जी ने तीनों लोकों का राजय इंदर देव को सौंप दिया इंदर ने सभी देवताओं को अमंतित कर सौंप रस का पान कराया ब्रह्मा जी ने इं इंद्रदेव को त्रिलोकी का राज्याय देने की घोशना कर दी जिससे चारों और हर्ष का वातावरन चा गया वारहय अवतार और प्रित्वी का उधार वैशंपायन जी ने वारहय कथा कहते हुए जर्मजे राजन यह सारा पुरान संख्ययोग में है वेदो शास्त्रों के क कुछ समयोपरात भगवान ने प्रित्वी की इच्छा भिलाशा करते हुए पुने अंडे का मुख नीचे करके उसके आठ भाग कर दिये वह अंडा अब अनेक खंडों में बढ़ गया अंडे का उपरी छेद अकाश बन गया तथ नीचे का भाग रसा तल बन गया पहले दे वे सब मेग बन गये अंडे का तरल अंश प्रित्वी रूप चारों और फैल गया स्वरनिम अंडे से देवताओं हे तुवी भाजित होते समय जो तरल निकला वह अगनी की उत्पत्ति करने का कारक बना शेश बचे जल से दिशा विदिशा के अंत्रिक्ष और स्वर्ग धरातल आसा मानने हो गया इस असंक्य परवतों पवय वन जंगलों से तथा नरायन अत्मक दिव्य जल से प्रित्वी भोजील होकर कामपने वकष्ट पाने लगी अत्याथिक बोच से दबती हुई धरा नीचे रसातल में धंसने लगी तभी पीडिता प्रित्वी आर्थ न गढग गधा और चक्रधारी पुरिशोत्म आपको नमस्कार हैं आप ही सर्व जगत का वैसे इसके समस्द जीवों का पालन वरक्षा करते हैं आप अपने तेजबल के रहते सब को धारन करने में सक्षम हैं मैं भी आपके ही कारण सब कुछ धारन करने में समर्थ हूँ आप आप ही अवतरित होते रहे हैं हे प्रभु मैं देत्योवे दानवो के दोरा पीडित होकर अंततय आपकी शर्ण में हूँ क्योंकि हे देव मैं इस बोज पर आपके तेज से क्षिन काय होकर रसातल में धंस रही हूँ देव मेरी रक्षा कीजिए जब तक मैं आपकी शर्ण नहीं आई थी तो मैं भैभीत रहती थी अब आपकी शरण में आकर मेरा सारा भै दूर हो गया है प्रित्वी की विने स्तुति सुनकर भुवान विश्नु पसीज गए कहने लगे है देवी प्रित्वी यहां आकर आप किसी प्रकार का भी भै मत करो मैं तुम्हारे अनित भगवान का वांगमे सवरूप स्वस्त प्राणियों के लिए अजे था देखने में विशाल विक्राल रूप श्वेत दांत बड़े उग्र थे आंके विदुत वैसूरे करिस्वान गंभीर आयमं भीक्षिन प्राकरम उसकी कटी मोटी और उंची तथा अत्यंत विक प्रिथवी को अपने तीशन दांतों की नोग पर रखकर बाहि राए तथा फिर उसे उसके पूर्रु स्थान पर स्थापित कर दिया। प्रित्वी को धारन करने की कारण विश्णू को धराधर कहने लगे अब प्रित्वी पुर्णत्या भैमुक्त होने लगे प्रित्वी ने अनंद मन से विश्णू का धन्यवाद कर नमस्कार किया